का मतदान चल रहा है। हमारे साथ बात करने के लिए ऊर्जा राज्य मंत्री सोमेंद्र तोमर जी हैं। सोमेंद्र जी, सबसे पहले हम चाहेंगे, क्योंकि आपने वोट डाला है तो आप निशान दिखाएं ताकि जो हमारे दर्शक हैं वो ये देख पाएं कि लोकतंत्र के महापर्व में आपने अपनी भागीदारी सुनिश्चित कर लिया है। मेरठ की बात कर लें तो क्या मुद्दे आपको मेरठ के नजर आते हैं?
देखिए, 2014 के बाद जब से देश के यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय मोदी जी ने एक प्रधान सेवक के रूप में देश में जिम्मेदारी ली है, तो माननीय मोदी जी 2017 के बाद उत्तर प्रदेश में पूज्य योगी आदित्यनाथ जी के नेतृत्व में मैं कह सकता हूं कि मेरठ का चहुमुखी विकास हुआ है। अभी बहुत काम करने की आवश्यकता है और मैं जिम्मेदारी के साथ ये कह सकता हूं कि आने वाले समय में मेरठ भविष्य है।
अच्छा, योगेश वर्मा जी ने कुछ आरोप लगाए हैं अभी पल्लवपुरम सीट पर। वो कह रहे हैं कि बीजेपी वाले चाय पिलवा रहे हैं, नाश्ता करवा रहे हैं और डीएम से शिकायत की गई है। इस बारे में क्या कहेंगे? क्या वाकई बीजेपी जो है वो वोटर्स को प्रलोभन दे रही है?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी ये काम नहीं करती, लेकिन हाँ इतना जरूर है कि विपक्ष जैसे जैसे उनकी हार उन्हें दिखाई देती है, वो उनकी बौखलाहट में वो हमेशा इस तरह के आरोप लगाते हैं। आप देखिए, अभी तो धीरे धीरे वो ईवीएम की तरफ आएंगे, अभी धीरे धीरे वो और बढ़ते जाएंगे। जैसे जैसे उनकी हार दिखाई देगी, उन्हें लगेगा कि जीत का अंतर बढ़ता जा रहा है। भारतीय जनता पार्टी पूरे प्रदेश में 80 की 80 सीटें जीत रही है, इसलिए विपक्ष की बौखलाहट है।
कांग्रेस आरोप लगा रही है, मल्लिकार्जुन खड़गे कह रहे हैं कि आप लोग झूठा प्रचार कर रहे हैं, कांग्रेस के मैनिफेस्टो को बदनाम कर रहे हैं, न्याय पत्र से बीजेपी डर गई है।
देखिए, हम अच्छी तरह से जानते हैं कि कांग्रेस ने देश के अंदर क्या किया है। कांग्रेस की सरकार हमने 2014 से पहले देखी है और देश के सभी देवतुल्य नागरिकों ने देखा है कि कोई दिन ऐसा नहीं था जिस दिन घोटाला ना होता हो। लोगों को बांटने की कोशिश की गई, देश के विकास को इन्होंने बाधित किया है। देश समझ चुका है, प्रदेश समझ चुका है और सभी देवतुल्य नागरिकों का आशीर्वाद मोदी जी, योगी जी और भारतीय जनता पार्टी के साथ है।
आखिरी सवाल, 80 में से कितनी सीटें?
80, वो मैंने पहले ही कहा, 80 में से 80।
80। चलिए, शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो यहाँ पर हमारे साथ ऊर्जा राज्य मंत्री सोमेंद्र तोमर थे, जिन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश में 80 में से 80 सीटें जीतेगी भारतीय जनता पार्टी और विकास।